मैं बागमती नदी बोल रहा हूँ। दोस्तों, आज हम जानेंगे बागमती नदी के बारे में। दोस्तों, ये बागमती नदी कहाँ से चली, कहाँ तक गई, कितनी दूरी है दोस्तों, और कहाँ कहाँ से होकर दोस्तों गुजरी है, इसके बारे में दोस्तों हम जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हैं, शुरू करते हैं और बताते हैं दोस्तों इनके बारे में। दोस्तों दोस्तों बागमती नदी पूर्वोत्तर भारत की नदी है जो बिहार के उत्तर में दक्षिण मध्य नेपाल में बहने वाली नदी है। बागमती नदी के तट पर ही काठमांडू स्थित है। नेपाल के सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक भगवान पशुपतिनाथ का विश्व विख्यात मंदिर भी इसी नदी के किनारे स्थित है। बागमती जो उत्तर बिहार के मिथिला अंचल की एक बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है, जिसका उद्गम नेपाल में काठमांडू से 16 किलोमीटर दूर उत्तर दिशा में शिवपुरी पर्वतमाला के समुद्र तल से प्राय 2800 मीटर ऊपर पड़ता है। नेपाल में इसे सप्त बागमती भी कहते हैं, जो कि मणिमती, रुद्रमती, हनुमती, विष्णुमती, भद्रमती, मनोहरा की बागमती के साथ सम्मिलित धारा है। नीचे तल पर इस नदी में कुलीखानी, कोखाजोर, मरीन, चंडी तथा झांस आदि नदियों मिल जाती है। पहाड़ों से उतरते हुए यह नदी भारत की सीमा में छूने से पहले एक सौ पंचानवे किलोमीटर की तय दूरी करती है। नेपाल की आठ जिलों क्रमशः काठमांडू, ललितपुर, भक्तपुर, कबड़े, मकवानपुर, सिंधुला, रोहतक रोहतक और सरलाही होकर गुजरने वाली बागमती नदी पहाड़ों से नुनथर के पास में उतरती है। यहाँ से लगभग 70 किलोमीटर सीधे दक्षिण दिशा में चलकर बिहार के सीतामढ़ी जिले में ढेंग के उत्तर सोरबतिया गांव में प्रवेश करती है। नेपाल में इन सभी नदियों के किनारे हिंदुओं के बहुत से महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल हैं। विश्वास किया जाता है कि विष्णुमती और बागमती के संगम पर भगवान विष्णु का वास था और यह नदी उनके चरणों को छूते हुए बहती है। जैसे कि उत्तर बागमती की एक प्रमुख और महत्वपूर्ण नदी है और इसके पानी की अद्भुत उर्वरक क्षमता का लोहा सभी लोग मानते हैं। इस नदी के तीन अलग अलग खंडों में देखा जा सकता है, उत्तर बागमती, मध्य बागमती और दक्षिण बागमती। तो चलिए दोस्तों, पहले हम जानते हैं उत्तर बागमती के बारे में। दोस्तों नेपाल से लगभग एक सौ पंचानवे किलोमीटर की यात्रा तय करके यह नदी बिहार के सीतामढ़ी जिले में समस्तीपुर नरकटियागंज रेल लाइन पर स्थित ढेंग रेलवे स्टेशन के 25 किलोमीटर दूर उत्तर में भारत में प्रवेश करती है। नेपाल में यह नदी का कुल ग्रहण क्षेत्र सात हजार आठ सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर है। ढेंग और बैरगनिया स्टेशन को जोड़ने वाली रे, रेल लाइन पर बने कुल संख्या नवासी, नब्बे, इक्यानवे और इक्यानवे ए और इक्यानवे बी से होकर यह दक्षिण दिशा में चलती है। यह लगभग दो से पाँच किलोमीटर नीचे भारत का जोरी जोरियाही नाम का पहला गांव पड़ता है। यहाँ से पाँच किलोमीटर दक्षिण चलकर बागमती खोरीपाकर गांव में आती है। ढेंग से खोरीपाकर की दूरी साढ़े बारह किलोमीटर है और यहीं से थोड़ी और नीचे चलकर देवापुर गांव के पास उनके दहिना किनारे पर लाल बकेया नदी मिलती है। इस लंबाई में नदी की प्रवृत्ति पश्चिम से होकर बहने की, मगर लाल बकेया से उसका संगम स्थल प्रायः स्थिर रहता है। नदी में इस लंबाई से बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं हुई है, नहीं हुई, यद्यपि इसकी पुरानी धारा का जिक्र और लेखापन जरूर मिलता है। अब दोस्तों हम जानते हैं मध्य बागमती के बारे में। मध्य बागमती सीतामढ़ी जिले के खोरी पाकर से लेकर दरभंगा जिले के कनौजर घाट से लगभग 106 किलोमीटर दूरी की धारा हमेशा अस्थिर रही है और सबसे इस धाराओं में रिकॉर्ड रखा गया है। इसके नक्शे बनाने जाने लगे तब से ये इस बदलती धाराओं की अस्थिरता का अंदाज़ा लगता है। कनौजर घाट से पूरब दिशा में बहती हुई यह नदी हाया घाट में दरभंगा समस्तीपुर रेल लाइन के पुल नंबर यू सत्रह के नीचे से बहती है। इस पुल के थोड़े पहले ही अब धारा नदियों के समूह में सम्मिलित प्रवाह को लेकर नदी के बाएं किनारे पर दरभंगा बागमती आकर मिल जाती है और इसके बाद इस नदी का नाम करेह हो जाता है। मध्य बागमती के विभिन्न धाराओं के बारे में अब दोस्तों हम जानते हैं दक्षिण पूर्व बागमती हाया घाट से लेकर खोरमार घाट तक यह नदी अतत कोसी में मिल जाती है। नदी की धारा एक बार फिर लगभग स्थिर है। इस नदी में नदी कागार स्थित तथा दृढ़ दिखाई पड़ते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में खगड़िया जिले में महेशखूंट के बेलदौर में जोड़ने वाली सड़क में डुमरी के पास एक पुल बनाया गया। यहाँ पर पुल बनाया गया, वहाँ कोसी और बागमती नदी प्रायः एक किलोमीटर के अंतर पर बहा करती थी। पुल निर्माण से पहले बागमती नदी पर इसी जगह सोनबरसा घाट नाम का एक बहुत महत्वपूर्ण घाट हुआ करता था। जिस पुल का निर्माण हुआ उसमें शायद खर्च की कटौती को ध्यान में रखकर कोसी और बागमती को एक साथ समेट लिया गया।
जिसमें पुल तो कोसी के हिस्से में आया, मगर पुल के बहुत मार्ग ने बागमती का मुहाना बंद कर दिया और इस तरह बागमती सोनबरसा घाट पर ही कोसी में मिलने के मध्य हो गई। पुल के निर्माण के वजह से सोनबरसा घाट की उपयोगिता स्वयं ही समाप्त हो गई। हाया घाट से डुमरी पुल तक बागमती का निचला क्षेत्र 135 137 किलोमीटर लंबा है। बिहार में इस नदी की कुल लंबाई तीन सौ चौरानवे किलोमीटर तथा जल संग्रह क्षेत्र 6500 वर्ग किलोमीटर होता है। जल ग्रहण क्षेत्र लगभग 6500 वर्ग मीटर किलोमीटर होता है। इस तरह नदी उद्गम से गंगा तक कुल लंबाई लगभग पाँच सौ नवासी किलोमीटर और कुल जल ग्रहण क्षेत्र चौदह हजार तीन सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर बैठता है। बिहार के द्वितीय सिंचाई आयोग की रिपोर्ट में उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार बागमती के ऊपरी क्षेत्र काठमांडू के आसपास सालाना औसत बारिश लगभग चौदह हजार एक हजार चार सौ साठ किलोमीटर होता है, जबकि चंपारण में एक हजार तीन सौ बिरानवे किलोमीटर, सीतामढ़ी में एक हजार एक सौ चौरासी किलोमीटर, मुजफ्फरपुर में एक हजार एक सौ चौरासी मीटर, दरभंगा में एक हजार दो सौ पचास मिलीमीटर और समस्तीपुर में एक हजार एक सौ उनहत्तर मिलीमीटर होता है। बारिश में बागमती नदी में औसत वर्षा एक हजार एक हजार दो सौ पचपन मीटर मिलीमीटर होता है। बागमती नदी में प्रतिवर्ष आने वाली गाद की औसत मात्र ढेंग में एक करोड़ चार लाख छः हजार टन पैंसठ लाख तीन हजार सात सौ पचास घन मीटर है, जबकि हाया घाट पहुँचते पहुँचते यह मात्र बहत्तर बहत्तर लाख तेरह हजार टन लगभग पैंतालीस लाख आठ हजार घन मीटर तक रहती है। इस तरह लगभग बीस लाख टन घन मीटर रेत, मिट्टी, ढेंग और हाया घाट के बीच हर साल फैल जाती है। इस गाद का अधिकांश भाग बाढ़ के पानी के साथ खेतों में फैलता है या फिर नदी के टहलती बैठ में तहल तलहटी में बैठ जाता है। इस मिट्टी को अगर ट्रकों में भरा जाए तो हर साल लगभग तीन लाख ट्रकों की जरूरत पड़ेगी। तो दोस्तों ये पूरा मैं आपको बैकग्राउंड बताया दोस्तों। कैसा लगा दोस्तों वीडियो पूरा आप कमेंट करके बताइए दोस्तों। तो दोस्तों फिर किसी नए वीडियो में दोस्तों आपके साथ मिलते हैं दोस्तों। तब तक के लिए दोस्तों जय बागमती, जय हिंद, जय बिहार दोस्तों।